Hi guys, welcome back to my another video of reaction. बाकी व्लॉगिंग वाले जो वीडियोस हैं वो भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। सो, बात करते हैं यहाँ पर अंकुर जी की, अंकुर भैया की बात करते हैं। जी हाँ, जो कि nidhi के भाई हैं। तो अंकुर भैया जो हैं अब अपने अपनी ज़िंदगी के उन रायतों को समेट रहे हैं जो उनकी बहन ने फैलाया है। ठीक है, अपने बारे में तो आज तक उसने हमेशा ही गाना गाया है कि मैं ये, मेरे को लोग ये बोलते हैं, मेरे को वो बोलते हैं, मतलब उन शब्दों का इस्तेमाल हम कर भी नहीं सकते जो कि वो अपने लिए बोलती है खुले आम। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने खुद कहा है, कई बार कहा है कि मेरे अपने पति से पहले से, शादी से पहले से रिश्ते रहे हैं। ठीक है, रिश्ते छोड़ दीजिए, उन्होंने डायरेक्ट वर्ड यूज़ किया है कि मेरा मेरे पहले शादी से पहले आ, शादी से पहले पांच बॉयफ्रेंड रहे हैं और उन बॉयफ्रेंड के बाद मेरा पति से दोस्ती हुआ, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ। और मैं तो खुद बोलती हूँ कि मेरा मेरे पति के साथ, मतलब मेरा जिस लड़के से शादी हुई थी सनी से, सनी के साथ मेरा फिजिकल रिलेशन था, ये वर्ड उन्होंने यूज़ किया है। अपने बारे में आप बोल रही हैं, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन अब आपने अपने भाई की धज्जियाँ उड़ा दी, आपने वो राज खोल दिया अपने भाई का जिसको कि वो छुपा कर चल रहा था। ठीक है, देखिए भारतीय पद्धति के अनुसार चले तो ये सारी चीज़ें गलत हैं। ठीक है, भारतीय पद्धति में गलत है, लेकिन अगर हम प्राचीन इतिहास उठाकर देखें तो गंधर्व विवाह हुआ करते थे और गंधर्व विवाह में कोई कोई रोका नहीं होता था, गंधर्व विवाह में कोई एंगेजमेंट नहीं हुआ करती थी, सीधे विवाह होता था और वो प्रेम विवाह था। यानी एक लड़के ने एक लड़की को, लड़की ने लड़के को पसंद किया, देखा, उनकी आपसी सहमति हुई और उन्होंने अपने आप को एक दूसरे का पति पत्नी मान लिया और फिर उन्होंने अपना अपना जीवन शुरू किया। जीवन शुरू करने का मतलब सबको पता है यहाँ पर कि एक कपल अगर जीवन शुरू करेगा तो वो कैसे करेगा। ठीक है, फिर उसके बाद होती है उसकी संतान, तो ये हो गया गंधर्व विवाह और उसके बाद हो गया उसकी संतान। ठीक है, तो लेकिन देखिए मैंने ये जो बात बोली कितने ढके हुए शब्दों में बोली है, लेकिन बात आप तक पहुंच गई होगी, आपके दिमाग तक पहुंच गई होगी कि मैं कहना क्या चाहती हूँ। ठीक है, लेकिन यहाँ पर भाई की बेइज्जती करने के लिए, क्योंकि भाई ने उनके बेटे पर हाथ उठाया था, मतलब उनका ये कहना था कि गुवाहाटी में उनके भाई ने अपने भांजे के ऊपर जानलेवा हमला किया था। नहीं किया होता जानलेवा हमला तो बहन आकर इतनी बड़ी बात थोड़ी ना भाई की बोल देती आके, इतना थोड़ी कोई गुस्सा बहन दिखा देगी। अब ये जानबूझकर बोला गया है या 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 सच में बहन ने जबरदस्ती भाई के ऊपर आक्षेप लगाए हैं। आक्षेप सही है, मानते हैं इस बात को, ठीक है। अब इसी चीज जो रायता जो फैला है या जो ये कहा जाएगा कि जो खिल्ली उड़ी है, बेइज्जती हुई है, देखिए इसमें से भाई की बेइज्जती नहीं हुई है, उस परिवार की, उस परिवार की बेटी की और उस बेटी की बेटी की भी इज़्ज़त हुई है। भाई की बच्ची की भी बेइज्जती करी है इन्होंने, क्योंकि इन्होंने ऐसी बात बोल दी है कि उसने शादी नहीं की और इसकी तो एक बेटी है। ये बात उन्होंने आकर बोली है। अब भाई उस बात को कवर अप कर रहे हैं। तो भाई का कल एक वीडियो आया था, मैंने कल ही देख लिया था तुरंत ही, लेकिन मैं तब भी तबीयत ठीक नहीं थी तो वीडियो नहीं बना पाई। पर आज मैं बता रही हूँ introducing mother of our daughter meet Preeti and her family. तो इस वीडियो के अंदर जो है रोके का, रोका कह लीजिए, एंगेजमेंट कह लीजिए, उसका पूरा वीडियो है। हालांकि ये रोका ऑब्वियसली बहुत पहले हो चुका होगा, ये वीडियोस काफ़ी पुराने रखे होंगे उनके पास, उन्होंने नहीं शेयर किया, वो क्यों नहीं शेयर किया वो तो वही जाने। बट रोके के सीधे बाद खबर आती है बच्ची की, ठीक है, वो भी उनकी बहन के द्वारा, ठीक है। अंकुर जो है वो कभी उसने अपनी पर्सनल लाइफ को यहाँ पर नहीं शेयर किया है। उसके जितने भी वीडियोस होते हैं वो या तो nidhi पर होते हैं या फिर वो प्रमोशनल वीडियोस होते हैं, ठीक है, या फिर शॉपिंग वीडियो होते हैं। तो यहाँ पर आकर उसने ये वीडियोस आज कल शेयर किया। हालांकि इससे कुछ भी क्लियर नहीं हुआ, लेकिन एक बात तो तय हो गई है, क्लियर कर दी है उसने कि अगर मेरी संतान भी हुई है तो मैं उस लड़की के साथ इंगेज्ड हूँ, शादी मतलब शादी के लिए मैं उसके साथ जुड़ा हुआ हूँ, मैंने उसके साथ इंगेजमेंट की है और सोशली की है, ठीक है, और उसने सोशली किया हुआ है। मगर बहन ने आकर यहाँ उसकी इतनी धज्जियाँ उड़ाई हैं उसकी कि मत पूछिए। उसके बावजूद भी जब भी ये आता है, या उसने एक जो लाइन भी अपनी बहन के लिए लिखी थी उसमें कहीं भी इसने अपनी बहन को इतना बुरा नहीं कहा था या बहन को लेकर इतनी कोई बुरी बात नहीं बोली थी जितना कि भाई के कहने के बाद कि मैं वीडियो ला रहा हूँ, वीडियो आया आने का वेट तक नहीं किया गया बहन से, उसने उसके बाद अपनी लव स्टोरी की सात सात आठ दस एपिसोड क्रिएट और कर दिए, ठीक है। अब इसके पीछे भाई देखिए, भाई बहन का अपना क्या लॉजिक है ये तो किसी के भी समझ से परे है। हम वो देख रहे हैं, हम सिर्फ वही बोल रहे हैं जो हम देख रहे हैं, अदरवाइज हम कुछ नहीं बोल रहे। भाई साहब के वीडियो से कुछ भी क्लियर नहीं हुआ है, कुछ भी क्लियर नहीं हुआ है कि वो कहना क्या चाहते हैं। आपने एंगेजमेंट की बात यहाँ पे बताई है या आप ये बोलना चाहते हो कि मैं इस लड़की के साथ एंगेज करके शादी भी हो चुकी है हमारी और इसके बाद हमारी बच्ची हुई है, ये बात यहाँ क्लियर नहीं हुई है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ इतना पता चला है कि हाँ उस लड़की प्रीति के साथ ये एंगेज्ड है। और जहां तक रही बच्चा होने की बात, देखिए आज की डेट में जो बहन जी हैं, जो कि जिन्होंने आके ये रायता फैलाया था, अपने भाई की इंसल्ट करने का जो रायता फैलाया है यहाँ पे, आप तो खुद अपने मुंह से कहती हो कि हाँ मेरा अपने पति से, मतलब पति क्या कह लो, बॉयफ्रेंड से रिलेशन था, मैं उसके साथ फिजिकल रिलेशन में थी, बाद में मेरी शादी हुई है, ठीक है, बाद में हमारा बच्चा हुआ, चलिए कोई बात नहीं। बट अगर हम देखें वेस्टर्न कल्चर के हिसाब से देखें, जो कि हमारे इंडिया में लोग अडॉप्ट कर ही रहे हैं, उस हिसाब से अगर अंकुर का बच्चा हुआ है और वो इंगेज है एक लड़की के साथ, तो कोई कोई गलत नहीं है, ठीक है। वो वो बच्चे को एक्सेप्ट कर रहा है ना, मदर फादर दोनों एक्सेप्ट कर रहे हैं ना कि हमारा बच्चा है। थर्ड पर्सन को बोलने की कोई रिक्वायरमेंट थी नहीं।
यहाँ तो यही बात आती है कि आप चाहे आपकी फैमिली का हो चाहे बाहर का हो, आप उससे भी राज को छुपा के रखो। यहाँ तो यही मतलब हो गया, ठीक है। अब बहन ने क्यों आके अपने भाई के यहाँ पे राज खोले हैं, क्यों इतनी उल्टियां करी हैं इन्होंने, इनके पास और कोई काम होता तो है नहीं। जिस चीज़ के लिए मना करती हैं, ठीक है, या जिस चीज़ को ये दूसरों का नाम लगाकर बोलती है, वो यही, वो सारी चीज़ें ये खुद कर रही होती हैं। जैसे कि चलिए, इन्होंने आजकल कुछ लाइव में आके सूट पहनकर दिखाने के वीडियोस बनाने शुरू किए। ऑब्वियसली इन्होंने किसी को देखा है, सेल्स करने वाली जो लड़कियां हैं उनको देखा है, या फिर किसी और के वीडियो देखे हैं जिन्होंने ड्रेसिंग का, लाइफस्टाइल का वीडियो शेयर करना शुरू किया है, शायद उनको देखकर इन्होंने ये शुरू कर दिया है, लेकिन सक्सेसफुल नहीं है, क्योंकि एक तो थर्ड क्लास कुर्तियाँ हैं इनकी, ठीक है, ऊपर से जिस तरह से ये प्रस्तुत करती हैं अपने बैकग्राउंड को दिखाइए, दिखा के या बातों करके, मतलब बहुत ही बकवास लगता है इनका वीडियो। अब इसमें इन्होंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया, ठीक है, उससे पहले ये वीडियो में ये कह रही थी कि अरे मैं कुर्ती सामने नहीं चेंज करूंगी, मैं पीछे से चेंज करके आती हूँ, नहीं तो कोई ना कट कर लेता है मेरा, फिर मेरे को ना, मेरे को लेके ऐसा बोलता है कोई, कोई नहीं बोलता है, कोई नहीं कट करता है। आप अब इन्होंने क्या करा, एक शॉर्ट डाला और शॉर्ट में खुद ने वो पॉइंट जाके वहाँ पे वो पॉइंट शॉर्ट का वो, वो पिक्चर वहाँ पे लगाया है इन फ्रंट में, जिसमें कि ये खुद कुर्ती उतारते हुए दिखा रही है, मतलब ताकि लोग आए और देखें कि अरे ये कुर्ती उतार रही है। मतलब खुद ने जो खुद के दिमाग में चल रहा होता है ना इसके, वो दूसरों का नाम लगा के बोलती है ये, आप समझ रहे हो। और दूसरी चीज, मौत का कुआं, मौत के कुएं की तरह बाइक चलाई जा रही है, पड़ोसियों को जलाया जा रहा है, मतलब अपने आप को बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा ये बहुत, मतलब क्या ही बोले, किसका एग्जाम्पल दूं मैं तो, अब ब्यूटी क्वीन का एग्जाम्पल दे सकती हूँ। अपने आप को महारानी ब्यूटी क्वीन समझती हैं कि मैं देखो इतनी सुंदर हूँ, इतनी खूबसूरत हूँ, और एक सिर्फ तुम्हें ही बाइक चलानी आती है, हमें तो बाइक चलानी नहीं आती है ना, हमें तो गाड़ी चलानी नहीं आती है, ऐसे ही सोचती हो तुम, यही लगता है तुमको कि हमें तो कुछ चलाना नहीं आता, ठीक है, एक तुम ही अकेली महारानी सुंदर इतनी प्यारी क्यूट हो है जो आके thank you thank you thank you लगा रखा है। यार कंटेंट आप बना, बच्चे का कोई ख्याल नहीं है, बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, बच्चा बीमार है, जुबिन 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 करके लाइव कर रही होती है, बच्चा पीछे चिढ़ रहा होता है, बच्चे की चिड़ंत वाली आवाज़ जो है ना वो सुनाई दे रही होती है, बच्चा चिढ़ रहा है, बच्चे के आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। आज हम अकेले हैं, हमारा हाँ हमारा बच्चा तो खैर चलो बड़ा हो चुका है, लेकिन अगर यहाँ बच्चा हो रहा होता मेरे पास और वो रो रहा होता या चिल्ला रहा होता, या मेरा डॉगी जो है मेरे पास ब्रूनो, अगर वो मेरे अभी आवाज़ करने लगे, चिल्लाने लगे, तो मैं तुरंत अपना ये वीडियो या ये जो शूट है वह बंद करूँगी, पहले मैं उसको देखूंगी, ठीक है, क्योंकि मुझे ये मेरा फ़र्ज़ ये है बीइंग अ मदर कि मेरा बच्चा जो भी है वो वीडियो से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वीडियो मैं दोबारा भी बना सकती हूँ, बच्चे का जो रिक्वायरमेंट है या बच्चे की जो परेशानी है वो मैं उसको परेशान करके वीडियो नहीं बना सकती। सो एक मदर होने के नाते एक इंसान को ये समझने की ज़रूरत है। तो ना ये अपना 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 मदरहुड समझती है, ना ये दूसरे का मदरहुड और फादरहुड समझती है, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसने आके बड़े अच्छे से रायता फैलाया। अब भाई बेचारा अपने रायते को पसो, समेट रहा है, बेचारा उसको मतलब अपनी चीज़ों को कन, वो करे जा रहा है। तो यहाँ पे इसने अपनी, भाई ने अपना वीडियो शेयर किया है। ऑब्वियसली वो यही दिखाना चाहता है कि नहीं भाई, मैंने उस लड़की को छोड़ा नहीं है, मैं उस लड़की के साथ हूँ। ये जिस तरह से, जिस तरह से इसने आगे बातें बोली ना, उसका ये मतलब है सेंस कि अंकुर ने तो एक बच्चा पैदा कर दिया और फेंक दिया उस औरत को, ये कहना चाहती थी ये एक्चुअली। लेकिन यहाँ अंकुर ने साफ बोला है कि नहीं, ठीक है, रियल स्टोरी वो बताएगा। अभी उसका एक और वीडियो आ चुका है उसके बाद, ठीक है। हालांकि है तो वो प्रमोशनल वीडियो, ये भी बहुत ही मिसलीडिंग कंटेंट होते हैं इनके भी, थंबनेल कुछ और होता है, टाइटल कुछ और होता है, वीडियो के अंदर कुछ और होता है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है इनको। बट जो भी है, बट वो वो ये बताना चाहता है अब कि भाई मैं उस लड़की के साथ हूँ, उस अपनी बच्चे की माँ के साथ हूँ मैं, ठीक है। तू अपने बच्चे के साथ नहीं समझती है, तेरा बच्चा रोता रहता है, चिढ़ता रहता है, और तुझे सिर्फ वीडियो और जुबिन जुबिन की पड़ी हुई है, वो जुबिन जो कि इसके मुंह पे थूके भी ना, सीरियसली, ठीक है, वो इसको देखे भी ना, जानता भी नहीं होगा इसको वो, और ना जानेगा कभी, ठीक है। कितनी भी बड़ी यूट्यूबर बन जाओगी और तुम जिस तरह से चल रही हो ना, तुम यूट्यूबर बड़ी नहीं बन सकती, ठीक है। ये तुम्हारे बहुत फालतू के फंड हैं। तुम्हारा, मैंने वो वीडियो भी देखा है जो तुमने संदीप माहेश्वरी के वहां जाकर देख बोला था, वहां भी, भी तुम्हारा वही रोना शुरू हो गया, पैंतालीस दिन का बच्चा, अरे चार साल हो चुके हैं उस चीज को, इंसान चला गया, दुनिया छोड़ के चला गया ना, तुम्हारी दुनिया चल रही ना, तो उसका नाम लेकर क्यों फालतू में लोगों को वो कर रही हो, मिसगाइड कर रही हो, ठीक है। हम किसी को हम किसी को छोड़ देते हैं या कोई हमें छोड़कर चला जाता है, इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी ज़िंदगी हमारी दुनिया ख़त्म हो जाती है। हमारा सब कुछ सही चलता है, किसी के रहने से किसी के ना रहने से कोई ख़त्म नहीं होता, दुनिया ख़त्म नहीं होती। बाकी दोस्तों, आपको क्या लगता है कि बहन की वजह से भाई को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्या है आपकी राय? अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।